पिछले सत्र में हमने देखा कि कैसे वज्र गुणन का एक सरल तरीका जटिल रैखिक समीकरण को हल करने में प्रयोग किया जा सकता है। मित्रों, चलिए इस सत्र में एक रोचक उदाहरण को हल करते हुए इस तरीके को और बेहतर समझते हैं। राज के पास छह चॉकलेट थी और सीमा के पास सोलह चॉकलेट थी। क्योंकि सीमा के पास अधिक चॉकलेट थी, इसलिए उसने कुछ चॉकलेट राज को दे दी। अब राज और सीमा के पास जो चॉकलेट है, उसका अनुपात है पाँच अनुपात छह। तो क्या आप मुझे बता सकते हैं कि सीमा ने राज को कितनी चॉकलेट दी? चलिए देखते हैं कि हम इस समस्या का सामना कैसे कर सकते हैं। हमें मालूम है कि शुरुआत में राज के पास छह चॉकलेट थी और सीमा के पास सोलह चॉकलेट थी। लेकिन जो सोलह चॉकलेट सीमा के पास थी, उसमें से कुछ उसने राज को दे दी थी। हमें यह नहीं मालूम कि सीमा ने राज को कितनी चॉकलेट दी। हमने यह सीखा है कि जब भी हमारे पास कुछ ऐसा होता है जो कि अपरिचित है तो हम उसे चर का प्रयोग करके दर्शाते हैं। तो चलिए हम सीमा द्वारा राज को दी गई चॉकलेट की संख्या को x चर से दर्शाते हैं। अब क्योंकि सीमा ने x चॉकलेट राज को दे दी थी, इसीलिए सीमा के पास जो चॉकलेट बची है वह है 16 घटा x और राज के पास जो चॉकलेट है उनकी संख्या x से बढ़ जाएगी। अतः अब राज के पास छह जोड़ x चॉकलेट हो जाएँगी। इस प्रकार राज और सीमा की चॉकलेट की संख्या के तौर पर हमें दो व्यंजक मिल जाएँगे। चलिए अब हमें दी गई अगली जानकारी की ओर बढ़ते हैं। हमें यह जानकारी दी गई है कि सीमा द्वारा राज को कुछ चॉकलेट देने के बाद राज और सीमा की चॉकलेट की संख्या का अनुपात पाँच अनुपात छह बनता है। अतः इन व्यंजकों को इस्तेमाल करते हुए हम अनुपात को इस प्रकार लिख सकते हैं। तो आखिरकार हमारे पास एक समीकरण है। लेकिन क्या यह समीकरण कुछ पेचीदा नज़र नहीं आता? चलिए इसे थोड़ा और सरल बनाते हैं। हमने पिछले सत्र में देखा कि हम ऐसे समीकरण को वज्र गुणन के तरीके से हल कर सकते हैं। तो बाएँ पक्ष का हर दाएँ पक्ष में जाकर वहाँ के अंश से गुणा हो जाएगा। इसी तरह दाएँ पक्ष का हर बाएँ पक्ष में जाकर वहाँ के अंश से गुणा हो जाएगा। वज्र गुणन के बाद हमारा समीकरण ऐसा दिखेगा।
अब कोष्ठक को खोलते हैं। कोष्ठक को खोलते समय सावधान रहिए। यह सुनिश्चित करें कि कोष्ठक में मौजूद सभी पद अंकों से गुणा हो। कोष्ठक को खोलने के बाद समीकरण इस प्रकार दिखेगा। अब x चर वाले सभी पदों को बाएँ पक्ष में लाते हैं और अचरों को समीकरण के दाएँ पक्ष में लाते हैं। अब इन एक जैसे पदों को जोड़कर और इन दो अंकों को घटाकर हमें यह समीकरण मिलेगा। अब हम 11 को हटाने के लिए समीकरण के दोनों पक्षों को 11 से विभाजित करेंगे और इस प्रकार हमें x का मान 4 मिला। इसलिए हम यह कह सकते हैं कि सीमा ने राज को चार चॉकलेट दी थी। इस सत्र में हमने जटिल एक चर वाले रैखिक समीकरण का एक रोचक उदाहरण देखा। हम इस प्रकार के समीकरण को वज्र गुणन के तरीके से बहुत सरलता से हल कर सकते हैं। अगले सत्र में हम जटिल एक चर वाले रैखिक समीकरण हल करते समय होने वाले आम गलतियों की ओर नजर डालेंगे।